बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Dear students, Sindh Educational Endowment Fund scholarship जो है सिंध गवर्नमेंट की जानिब से हर साल अनाउंस की जाती है और सिंध के स्टूडेंट्स को ये जो है स्कॉलरशिप दी जाती है और इस साल भी जो है यही स्कॉलरशिप अनाउंस की गई है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आपने इसमें अप्लाई करना है, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे और कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह को भी देखेंगे कि कौन कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं अगर आपने अभी तक नहीं किया, और अगर कर भी दिया है तो दूसरे डिवाइस से भी करवा सकते हो क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी है। तो गाइस चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसकी हम एडवर्टाइजमेंट देखते हैं कि एडवर्टाइजमेंट कहाँ पर है और जो है इसके लिए हमें अप्लाई कैसे करना है। तो ये आपका जो है सिंध गवर्नमेंट का ऑफिशियल फेसबुक पेज है, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। ये ऑफिशियल सिंध गवर्नमेंट का पेज है और यहाँ पर आपकी जो है ये आपकी ये है, ये रही पोस्ट। 1 जुलाई को ये आपकी जो है पोस्ट हुई है सिंध गवर्नमेंट के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर। और इसके लिए आप ये देख सकते हो कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ से देखते हैं कि स्टूडेंट जो अप्लाई करना चाहते हैं वो सिंध का डोमिसाइल रखते हों और सिंध प्रोविंस के रेजिडेंट हो, परमानेंट रेजिडेंट हो, तो वो स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो डिज़र्व करते हैं तो वो अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज़ में उनकी एडमिशन हो 2021-22 के ईयर्स में उनकी वो अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी में एनरोल्ड हों, तो वो यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट भी हम देखते हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स की जो कम अज़ कम जीपीए है या स्कोर है, मार्क्स जो हैं कम अज़ कम 2.5 आउट ऑफ 4 या 60% होनी चाहिए या उससे ज़्यादा, लेकिन इससे कम नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम होगी तो वो स्टूडेंट्स को, उन स्टूडेंट्स को ये स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। उसके अलावा इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा उन स्टूडेंट, अच्छा जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं तो उनको इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो कि असिस्टेंट कमिश्नर होता है, उसकी उस पर सिग्नेचर वगैरह की गई होगी, वेरीफाई किया गया होगा उसका, तो वो आपको इनकम सर्टिफिकेट भी देना होगा। उसके साथ जो है जिन स्टूडेंट्स के पेरेंट्स गवर्नमेंट के जो है सर्वेंट है, गवर्नमेंट में जो है काम करते हैं, तो उनको जो है अपना सर्टिफिकेट देना होगा, अपनी सर्विस का सर्टिफिकेट जिस भी डिपार्टमेंट में वो काम कर रहे हैं। लाइक अगर कोई हेल्थ डिपार्टमेंट में काम कर रहा है तो उसको अपनी हेल्थ डिपार्टमेंट का जो है सर्टिफिकेट देना होगा। अगर कोई एजुकेशन में काम कर रहा है तो उसको एजुकेशन का जो है सर्टिफिकेट देना होगा। इसी तरह students, parents, guardians having an annual net income from all sources of not more than the income limit given as follows। तो जो उनके पेरेंट्स हैं स्टूडेंट्स के, उनको जो है एनुअल इनकम, जो नेट इनकम है वो सारे, let suppose के दो, कोई किसी को जो है शॉप भी है, वो टीचर भी है या जो भी, तो मतलब जो भी आपकी ओवरऑल इनकम है सारे सोर्सेज से, तो वो आपकी जो है इन जो रेंजेस दी गई है इनसे ज़्यादा नहीं हो। ग्रुप ए है 0 से लेकर 15 लाख एनुअल इनकम नहीं हो, 15 ग्रुप ए में आ जाते हैं 15 लाख तक वाले स्टूडेंट्स। अगर जिनकी 15 लाख से लेकर 25 लाख तक है तो वो ग्रुप बी में आते हैं, और 25 लाख से लेकर 60 लाख तक जो स्टूडेंट्स आते हैं जिनकी इनकम, वो ग्रुप सी में आते हैं, उनकी जो है 10% होगी, ग्रुप बी की भी 10% होगी, और ग्रुप ए के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको 80% जो है स्कॉलरशिप मिलेगी। उसके अलावा अगर हम देखें कि कौन कौन से जो है डिसिप्लिन्स के स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो बीबीए कर रहे हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में पढ़ रहे हैं, या इंजीनियरिंग कर रहे हैं, या एलएलबी, या doctor of physiotherapy, information technology, B and D pharmacy, agriculture engineering, medical, MBBS और बीबीएस, या Social Sciences, या डीवीएम, वेटरनरी मेडिसिन्स। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो इन डिसिप्लिन्स में पढ़ रहे हैं तो वो स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी भी देख सकते हो, अप्लाई करने की जो लिंक है ये दी गई है, ठीक है। उसके साथ लास्ट डेट अप्लाई करने की ये यहाँ पर आप देख सकते हो 30 अगस्त 2022 है, तो ये लास्ट डेट आपकी अप्लाई करने की है। तो applicants should submit their application along with required documents as specified in the application by 30th August 2022 to their concerned university। आपको जो है ये एप्लीकेशन आपकी यूनिवर्सिटी में जमा करवानी होगी, ठीक है। उसके साथ ये यहाँ पर स्पेशल फीचर्स हैं ऑफ SEEF trust, यहाँ पर ब्लर्ड हैं, तो हमने क्या किया है कि ये आप देखें ऑफिशियल फेसबुक पेज पर भी ये ब्लर्ड नज़र आ रही है, तो हमने लास्ट ईयर वाली जो है वो क्लियर है उसको डाउनलोड करके रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि Seats reserved for poor, needy and meritorious students 86% उनके लिए हैं seats. Special quota seats reserved for students special needs उनके लिए 2% है स्पेशल कोटा वाले स्टूडेंट्स के लिए। Special quota belonging to minorities, minorities के लिए भी 2% आपकी जो है, ऑर्फन्स के लिए भी 5% है। और जो seats reserve for children of employees of government of Sindh, जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए भी 5% आपकी सीट्स हैं। तो ये आप सीट्स डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हो। उसके अलावा अब हम चलते हैं लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़, जो अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो ये लिस्ट आप देख सकते हो, उनके साथ आप यहाँ पर सीट्स भी देख सकते हो कि कितनी सीट्स हैं। आगा खान मेडिकल यूनिवर्सिटी की 5 सीट्स हैं। आगा खान मेडिकल यूनिवर्सिटी के 5 स्टूडेंट्स को ये स्कॉलरशिप मिलेगी। अल तिबरी मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स 15 स्टूडेंट्स को ये मिलेगी। बहरिया यूनिवर्सिटी के 10 स्टूडेंट्स को। इसी तरह आप जो है यहाँ पर पूरे लिस्ट देख सकते हो, आपकी यूनिवर्सिटी है इसमें नहीं है वो आप यहाँ से देख सकते हो। ओवरऑल यहाँ पर 74 जो है यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये इनकी डिफरेंट सीट्स हैं, तो आप यहाँ से ये देख सकते हो। एक बात आपको बताता चलूँ कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो आउट ऑफ the Sindh जो है एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, लेकिन उनको सिंध का डोमिसाइल है, वो सिंध के हैं, तो उनको भी ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। जैसे यहाँ पर आप 43 जो यूनिवर्सिटी है वो देख सकते हो, Mirpur university of Azad Jammu and Kashmir, तो उनकी जो है, जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में हमारे सिंधी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उनके लिए 10 सीट्स हैं। इसी तरह आपके जो है इस्लामाबाद की कुछ यहाँ पर सीट्स हैं, कुछ आपकी जो है कहाँ गई मैं देखता हूँ, खुजदार की ये सीट्स हैं, Balochistan university of engineering and technology Khuzdar 10 seats उनके लिए। सवाबी के सीट्स हैं ये आप Ghulam Ishtiaq Ishaq university of science and technology, तो उसके लिए 10 सीट्स हैं। इसी तरह इस्लामाबाद की भी एक दो जो है यूनिवर्सिटीज़ मैंने यहाँ पर देखी थी। तो ये आप यहाँ से देख सकते हो कि क्या आपकी यूनिवर्सिटी यहाँ पर है या नहीं है। नस्ट है, नस्ट की जो है 15 सीट्स हैं। जो सिंधी स्टूडेंट्स नस्ट में पढ़ रहे हैं तो उनके लिए 15 सीट्स हैं। उनको डोमिसाइल सिंध का होगा तो वो परमानेंट रेजिडेंट ऑफ सिंध होंगे, सिंध प्रोविंस, तो वो अपना डोमिसाइल और देकर वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरी आपकी लिस्ट है, ये आप देख सकते हो।
अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स आपको 17th grade या उससे अबोव ग्रेड के ऑफिसर से अटेस्ट करवाकर उनकी पिक्चर्स निकाल कर आपने PDF बनाकर उनका अपलोड करना होगा ऑनलाइन फॉर्म में। उसके साथ आपने ये इस बार ऑनलाइन फॉर्म है, उससे पहले आपका जो फॉर्म होता था वो आपने अपनी यूनिवर्सिटी में जो है सबमिट करवाना होता था। तो आपने डॉक्यूमेंट्स के साथ आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे आपने जो है अपनी यूनिवर्सिटी में भी वो फॉर्म सबमिट करवाना है। ऑनलाइन फॉर्म भी फिल करो, वहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड भी करो, एक PDF बनाकर सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर PDF में बनाकर आपने वहाँ पर अपलोड करना है और उसके साथ आपने वो सारे आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे यूनिवर्सिटी में भी सबमिट करवाने हैं।
तो डॉक्यूमेंट्स में आपका CNIC आ जाता है, CNIC नहीं है तो आपको जो है स्टूडेंट आइडेंटिटी कार्ड जो यूनिवर्सिटी की जानिब से दिया जाता है वो आपने इनमें से कोई भी एक चीज़ आपने यहाँ पर अपलोड उसमें देनी होगी। उसके साथ आपको जो है form C, copy of form C, ये आपका जो है डोमिसाइल PRC के साथ होता है। एक फॉर्म B होता है, एक फॉर्म C होता है, तो वो आपने यहाँ पर देना होगा, जो कि मेरे ख्याल से फॉर्म B आपका जो है जॉब्स के लिए होता है और फॉर्म C जो होता है आपका एजुकेशन के लिए होता है, तो फॉर्म C आपने यहाँ पर देना है। उसके साथ आपको जो है NIC father का, ठीक है, उसकी एक कॉपी होगी, फ़ी होगी आपकी लास्ट पेड फ़ी जो आपने यूनिवर्सिटी में पे की है लास्ट फ़ी, उसकी एक copy, student certificate of domicile, उसके साथ आपको परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट PRC भी स्टूडेंट का देना होगा, डोमिसाइल ऑफ फादर या मदर या गार्जियन आपको देना होगा, एकेडमिक सर्टिफिकेट्स आपके जो है matriculation marksheet, intermediate marksheet, ये तो आपको लाजमी देनी होंगी। उसके साथ अगर आप ग्रेजुएटेड हैं तो आपको वो भी देनी होगी, ठीक है। तो जो भी आपके लास्ट प्रीवियस जो भी आपकी एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं वो आपको देनी होगी, ठीक है। आपको जो है ये 9th पे आप देख सकते हो हाउस डॉक्यूमेंट्स रेजिडेंट के या रेंट डॉक्यूमेंट आपको देने होंगे, original salary slip of father ये देनी होगी। इसके साथ आप ये भी देख सकते हो दूसरे आपको like utility bills, electricity, gas, telephone, जो भी आपके लास्ट पेड बिल्स हैं वो भी आपने देने होंगे। उसके साथ ये आपको जो है ओरिजिनल एफिडेविट आपको RS 20 के स्टैम्प पेपर पर जो है लगवाना होगा। एफिडेविट सैंपल ये है, ये आपका एफिडेविट है, ठीक है। या तो आप ये इसको डाउनलोड कर लो, ये यहाँ से डाउनलोड नहीं होगा तो ये आपको सैंपल दिया गया है, ये आप खुद बनवा सकते हो कंप्यूटर वाले से, या आप खुद भी बना सकते हो अगर आपको वर्ड चलाना आती है तो, ठीक है। ये आपको प्रिंट करवाना होगा। प्रिंट किस चीज़ पर करवाना होगा? RS 20 के स्टैम्प पेपर पर आपने ये प्रिंट करवाना है। ये स्टैम्प पेपर भी आपको जो है मिल जाता है इजीली, आपकी जो ऑफिस होती है तालुका की, वहाँ से आपको ये मिल जाती है, ठीक है।
तो ये आपका जो है प्रिंट करवा कर उस पर आपने जो है इसको भी आपने डॉक्यूमेंट्स के साथ लगाना होगा। उसके साथ डॉक्यूमेंट्स को एक PDF में बनाकर यहाँ पर आपने अपलोड करना होगा। अपलोड इस तरह इसको सिलेक्ट करेंगे, ये आपको अपने उसमें लेके चला जाएगा, यहाँ से आप वो PDF upload कर देंगे, ठीक है। इसको let suppose के सिलेक्ट किया, इसको ओपन किया, ये हो गया डन, ये यहाँ पर आ गया, ठीक है। उसके साथ ये हम देखते हैं कि किस तरह से आपने जो है फिल करना है। यहाँ से ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ये आप इसकी लिंक देख सकते हो seccap.dgcs.gos.pk, ठीक है। ये आपकी लिंक है, या फिर हम seef.sindh.gov.government.gov.pk पर आ जाएं तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये apply online for SEEF scholarship, इसको हमने क्लिक किया। जैसे ही हमने इसको क्लिक किया तो ये हमारे पास वो फॉर्म आ गया, ठीक है, ये फॉर्म आ गया। अब क्या करना है, यहाँ से आपने फिल करना है, फ्रेश कैंडिडेट है, हाँ सिलेक्ट कर लिया। अगर रिन्यूअल है, पहले से ले रहे हैं स्कॉलरशिप, तो आप वो सिलेक्ट करोगे। उसके साथ course of study with semester, कौन सा कोर्स कर रहे हो, जो भी कोर्स कर रहे हो, let suppose engineering, ठीक है, और 6th semester, 6 हमने लिख लिया। उसके साथ आप नीचे यूनिवर्सिटी का नाम दोगे, ये पूरी यूनिवर्सिटीज़ के नाम आ गए, लिस्ट आ गई जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो आप यहाँ से अपनी यूनिवर्सिटी का नाम सिलेक्ट कर लोगे, ठीक है। Let suppose मैं दाऊद यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर ली। इसी तरह आपने यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है, नाम, यहाँ पर फादर नेम, यहाँ पर आपने पेरेंट मेलिंग एड्रेस, यहाँ पर फ़ोन रेजिडेंस, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पर ईमेल एड्रेस, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल, ये यहाँ से आप सिलेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर आप अपना CNIC या वेब फॉर्म नंबर दोगे। उसके साथ यहाँ पर जितने आपके मेंबर्स हैं फैमिली में वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे आपके अलावा, ठीक है, जितने मेंबर्स हैं। Let suppose के मेरे जो है 2 मेंबर्स हैं, 3 मेंबर्स हैं, मैंने 3 सेलेक्ट कर लिया। अब तीनों की मुझे यहाँ पर डिटेल देनी होगी। ये 3, 2 मैंने लिखा है, 3 लिख लेते हैं तो 3 ये आ गए। जितने आप लिखेंगे उतने ये आपके बॉक्सेस आ जाएंगे, ठीक है। 5 लिखते हैं, 5 आ गए। इसी तरह जितने भी आपके फैमिली मेम्बर्स हैं उतने आप सिलेक्ट करो। Let suppose 2 मैंने सेलेक्ट किए, यहाँ पर जॉब क्या करता है मेरा जो भी फैमिली मेम्बर है क्या करता है, ठीक है, या करती है। स्टूडेंट है, चलो हमने सेलेक्ट कर लिया। Let suppose मैं अपने भाई का वो कर रहा हूँ, यहाँ पर नाम दे दोगे, यहाँ पर उसकी एज दोगे, यहाँ पर उसका आपके साथ रिलेशनशिप क्या है, मटीरियल स्टेटस सिंगल है, मैरिड है, डिवोर्स्ड है, विडो है, ठीक है। ऑक्यूपेशन क्या करता है, सर्विस बिजनेस या कुछ भी जॉब करता है या जो भी है, तो वो आप यहाँ पर लिखोगे। इनकम इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन, स्टूडेंट है तो इंस्टीट्यूशन का नाम यहाँ पर दोगे, कहाँ पर पढ़ रहा है, अगर जॉब कर रहा है तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहा है वो यहाँ पर लिखोगे। टाइप ऑफ इनकम, इनकम किस तरह उसको जो है आ रही है, ठीक है, वो यहाँ पर सिलेक्ट करोगे। जो भी सैलरी है, पेंशन है, profit from saving and investment है, रेंटल इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम है, बिजनेस इनकम है, जो भी है, नो इनकम तो नो कर लेंगे, ठीक है। इसके साथ इनकम PKRS में आप यहाँ पर लिखोगे तो जो जितनी इनकम है, ठीक है, नहीं है तो छोड़ दोगे। उसके साथ ये आप डिटेल्स दूसरे को भी लिखोगे, जितने स्टूडेंट्स आपके फैमिली में जितने मेंबर्स हैं उनकी आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन लिखोगे। उसके साथ डिटेल ऑफ प्रॉपर्टी, बंगलो है, अपार्टमेंट में है, अपार्टमेंट है तो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, यहाँ पर स्क्वायर में उसकी एरिया इन स्क्वायर इंचेस, ठीक है, या यार्ड्स में आप दोगे। यहाँ पर करंट वैल्यू पाकिस्तान रुपीस में, जो भी लैंड प्लॉट है तो उसकी जो है ये आप डिटेल दोगे, कमर्शियल है तो उसकी डिटेल भी दोगे, एग्रीकल्चर है तो उसकी भी डिटेल, जो जो चीज़ें आपके पास हैं अवेलेबल उनकी जो है आपने यहाँ पर इंफॉर्मेशन देनी होगी। उसके साथ अगर आप पहले से कोई स्कॉलरशिप ले रहे हो तो वो उसकी जो है आप यहाँ पर डिटेल दोगे, कौन से ईयर में आपने मिली थी, ठीक है, फिनेंशियल असिस्टेंस स्कॉलरशिप की क्या टाइप थी, कौन सी स्कॉलरशिप थी, यहाँ कितना अमाउंट आपको रिसीव हुआ है, स्पॉन्सरिंग एजेंसी कहाँ, कौन सी एजेंसी ने स्पॉन्सर किया था, ये आप यहाँ पर आपने ये इंफॉर्मेशन फिल करनी होगी। उसके साथ अपलोड प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ पर आप सिलेक्ट करोगे, ये आपको यहाँ पर लेके चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपने अपनी जो है पिक्चर, प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पर अपलोड करनी होगी। Let suppose कि मैं यहाँ सर अपनी पिक्चर सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, मेरी बनी हुई है उधर से, मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ फिल किया हुआ है, ये मैंने यहाँ पर इस तरह अपलोड कर दी। डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता दिए सारे। उसके बाद आप अपलोड करके इसको प्रोसीड कर दोगे, आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स का भला हो उतना ज़्यादा अच्छा है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।